दोस्तों, Railway Ki Pathshala में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर। अभी देखिए दोस्तों, रेलवे के अंदर जो प्रमोशनल एग्जाम होती है, चाहे आप बात करें जीडीसी की, जनरल डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जाम, या फिर एलडीसी यानी कि लिमिटेड डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जाम, तो उसमें दोस्तों क्या होता है कि इनमें जो है मिनिमम सर्विस को लेके अभी जो है एक मुद्दा उठा था। देखिए एलडीसी जो होता है, एलडीसी में तो ऑलरेडी तीन साल की सर्विस आपको चाहिए होती है, लेकिन जो जीडीसी जो होता है, जीडीसी के अंदर दोस्तों यहाँ पर अभी जो रेलवे की ट्रेड यूनियन है एनएफआईआर यानी कि national federation of Indian railway, तो वहाँ पर दोस्तों एक मुद्दा उठा था कि क्या जो जीडीसी होती है उसके अंदर भी एक Minimum Service time यहाँ पर लगाया जाना चाहिए। देखिए मैं आपको जीडीसी के बारे में भी यहाँ पर बताऊँगा कि जीडीसी के अंदर एक वैकेंसी आई हुई है तो उसमें कौन अप्लाई कर सकता है। लेकिन देखिए जीडीसी के बारे में हम बात कर रहे हैं तो देखिए जीडीसी के बारे में आपको बताना चाहूँगा कि देखिए जीडीसी की आप तैयारी कर रहे हो, किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें दोस्तों प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। दोस्तों किरण पब्लिकेशन की तरफ से आने वाली ये जो बुक है, इनमें दोस्तों आपके मैथ्स और रीजनिंग के 2018 में जो एएलपी की भर्ती आई थी, एएलपी टेक्नीशियन की, उसके दोस्तों पेपर दिए गए हैं। ये जो बुक है दोस्तों हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल है। इसके अंदर दोस्तों आपको 30 सेट आपको मिलेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। इसके अलावा 45 दोस्तों आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे। मैथ्स और रीजनिंग जो है पूरा दोस्तों इसके अंदर कवर अप किया गया है और दोस्तों इसका सॉल्यूशन है बहुत ही ईजी तरीके से आपको दिया गया है। तो आप किसी भी जनरल डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या एएलपी की वैकेंसी आने वाली है उसकी दोस्तों तैयारी कर रहे हैं, तो दोस्तों ये जो बुक है आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेंगी। वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको इनका लिंक मिल जाएगा ऑनलाइन परचेज करने का, वहाँ से दोस्तों आप परचेज कर सकते हैं। चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ कि वो नोटिस जिसमें दोस्तों आपको बता रखा है कि भाई जीडीसी जो है उसके लिए मिनिमम सर्विस जो है उसका क्या यहाँ पर प्रावधान रखा गया है। दोस्तों NFIR national federation of Indian railway man की तरफ से यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लेटर लिखा गया है द सेक्रेटरी रेलवे बोर्ड, उनको लिखा गया है। और डियर सर, यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट क्या है, तो यहाँ पर देखिए general departmental competitive exam prescribing minimum service condition for serving railway employee. तो यहाँ पर जीडीसी के लिए मिनिमम सर्विस कितना होना चाहिए उसके लिए है। और रेफरेंस देखिए, रेफरेंस देखिए यहाँ पर मांगा गया था बीस तीन दो हज़ार तेईस को रेलवे बोर्ड ने इनको भेजा था कि आप इसके लिए अपना ओपिनियन दीजिए। तो यहाँ पर देखिए the railway board may kindly appreciate that a portion of D R quota vacancy is required to be filled through GDC. और यहाँ पर बोला है कि भाई डायरेक्ट रिक्रूटमेंट जो कोटा होता है उसका कुछ परसेंटेज जो है वहाँ पर जीडीसी के माध्यम से यहाँ पर आता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के थ्रू। और यहाँ पर जो है, यहाँ पर इन्होंने बोला है कि भाई रेलवे बोर्ड का इस रेलवे बोर्ड को इसके लिए बहुत सारा अप्रिशिएट दिया है, मतलब धन्यवाद दिया एक प्रकार से। और यहाँ पर बोला गया है कि in in as much as these are D R quota vacancies, क्योंकि ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट जो कोटा है उसकी वैकेंसीज है, the rule applicable for direct recruitment are required to the followed invariable for filling vacancies, therefore prescribing minimum service condition will not be justified. और यहाँ पर देखिए इन्होंने बोला है कि भाई जो मिनिमम सर्विस कंडीशन है वो जस्टिफाइड नहीं की जाना चाहिए, एंड सच डिसीजन में demotive serving aspirant and may lead to avoidable grievances and litigation. यहाँ पर बोल रहा है कि भाई अगर आप इस प्रकार का कुछ प्रावधान करेंगे कि भाई जीडीसी में मिनिमम सर्विस बॉन्ड, तो यहाँ पर जो सर्विंग जो आपके एस्पायरेंट्स हैं, मतलब जो भी आपके कर्मचारी हैं, वो दोस्तों डिमोटिव हो सकते हैं। तो इन्होंने बोला है कि भाई federation further state that railway administration shall have to make meticulous advance planning for procurement of candidates well in time for replacement purpose wise those ample through GDC. और यहाँ पर बोला है कि भाई आप कोई टाइम यहाँ पर नहीं लें और जो भी वैकेंसी है उनको स्मूथली यहाँ पर, यहाँ पर करवाएं। तो ये दोस्तों बोला गया है। और देखिए मैं आपको एक जो जीडीसी जो है यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगा, अभी एनडब्ल्यूआर की तरफ से आई हुई है। वहाँ पे दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आरआरसी जयपुर की वेबसाइट मैंने आपके सामने खोल रखी है और यहाँ पर आप आएंगे नीचे की तरफ तो यहाँ पर आपको नोटिस जो है देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए जीडीसी का नोटिफिकेशन अभी यहाँ पर निकला हुआ है। तो यहाँ पर देखिए क्लिक here to view, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर जीडीसी जो है इसका नोटिफिकेशन आपके सामने डाउनलोड हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए मिनिमम सर्विस की बात करेंगे, कौन अप्लाई कर सकता है, मोटा मोटा हम देख लेते हैं, हालांकि डेडिकेटेड वीडियो हमने ऑलरेडी बना दिया है। देखिए यहाँ पर देखिए कब से आप ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए सात चार दो हज़ार तेईस यानी कि कल की डेट से आप शुरू कर सकते हैं और ये एक महीने का टाइम यहाँ पर दिया गया है। इसमें दोस्तों आरपीएफ आरपीएसएफ को छोड़कर सभी अप्लाई कर सकते हैं। और देखिए लो पे ग्रेड के अप्लाई कर सकते हैं, उन्नीस सौ पे ग्रेड की वैकेंसी है तो अठारह सौ पे ग्रेड के अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखो रेलवे के अंदर जो वैकेंसी होती है उनको सेफ्टी और नॉन सेफ्टी के अंदर डिवाइड किया गया है। तो यहाँ पर क्या होगा कि आप जो है सेफ्टी से सेफ्टी के अंदर जा सकते हैं और आप नॉन सेफ्टी से सेफ्टी के अंदर जा सकते हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ है देखो, और यहाँ पर आपकी ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, कौन अप्लाई कर सकता है, तो आईटीआई वाले, डिप्लोमा वाले और यहाँ पर जो बीटेक है वो दोस्तों यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर आपको बता रखा है। अब यहाँ पर बात करें तो देखिए यहाँ पर जो है एज लिमिट की बात करें तो अगर आप यहाँ पर जनरल कैंडिडेट है 42 ईयर होने चाहिए, ओबीसी जो है मैक्सिमम 45 ईयर आपकी हो सकती है। बात करें एससी एसटी की, एससी एसटी के आप मैक्सिमम 47 ईयर के आप हो सकते हैं, अगर इससे ज़्यादा हुए तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। और एप्लीकेशन फ़ीस आपकी नील लग रही है, यानी कि कोई भी नहीं लग रही है आपकी, ठीक है। बाकी तो हमने डेडिकेटेड वीडियो बना दिया है तो उसमें दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं। मेडिकल स्टैंडर्ड आपको ए वन चाहिएगा और यहाँ पर पेपर होगा और उसके बाद साइको टेस्ट यहाँ पर डिसाइड किया जाएगा। तो डेडिकेटेड वीडियो हमने बना दिया है, उसको आप देख सकते हैं। बाकी दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।